स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Rocket Monday में। आज हम लोग बात करेंगे Starship का जो सेकेंड इंटीग्रेटेड फ्लाइट टेस्ट हुआ था, यानी कि I F T जो हुआ था टू, उसको समझते हैं। तो ये था क्या IFT-2? ये था 18 नवंबर दो हज़ार, अ, ये 2023 को लॉन्च किया गया था, सात बज के दो बज, अ, मिनट सुबह में, इंडिया के लिए साढ़े छः बजे था। मैंने लाइव स्ट्रीम भी किया था इसको। और ये समझिए सेकंड टाइम था कि फुल सिस्टम टेस्ट किया जा रहा था Starship का, यानी कि ऐसा नहीं कि सिर्फ पैड पर रख के कुछ टेस्ट करें, फुल यानी कि सर जाओ आप, अ, फुल टेस्टिंग हो रहा था। और इनका टारगेट था कि ये लॉन्च करेंगे, मैक्स क्यू से आगे जाएंगे, हॉट स्टेजिंग करेंगे, हॉट स्टेजिंग के बाद बूस्ट बैक करेंगे, यानी कि जो नीचे वाला सेशन वो वापस आएगा, Starship ऑर्बिटल वेलोसिटी पकड़ेगा, री एंट्री करेगा एक ऑर्बिट के बाद, मतलब ऑलमोस्ट समझिए बैलिस्टिक्स जैसा वो, अ, ऑर्बिट करेगा और यहाँ पे क्लियर कर देना। उनका प्लान नहीं था, मतलब ये जो पूरा, अ, पाइपलाइन, अ, लॉन्च से पहले सबमिट किया गया था एफ ए ए को, उसमें एक भी जगह नहीं था कि हम रिकवरी करेंगे। रिकवरी सिर्फ कंप्यूटर के लिए था, यानी कंप्यूटर ट्राई करेगा लैंड करने का एक वर्चुअल आइलैंड में। ये हम लोग कराते हैं जब भी, अ, मतलब रॉकेट का फर्स्ट ट्राई देखना चाहते हैं तो वैसे ही किया जाता है। तो दोनों जगह, एक जगह पैसिफिक ओशन में उसको गिरना था, दूसरा में गल्फ ऑफ मेक्सिको में उसको छपांग करना था। उसको वापस आना नहीं था, रिटर्न नहीं करना था, बस ट्राई करना था, प्रिटेंड करना था कि जैसे गल्फ ऑफ मेक्सिको में कोई, अ, रोबोट शिप है जहाँ पे वो लैंड कर रहा है, इसको भी वैसा ही करना था। वो सिर्फ इनका मेन काम था कि ऊपर जाने तक का सारा चीज़ टेस्ट करो और टेलीमेट्री डेटा दबा के निकालो। टेलीमेट्री इनको चाहिए था कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, टेलीमेट्री का ही पूरा गेम था। तो ये समझना जरूरी है, ये ऑर्बिटल, अ, वेलोसिटी भले पहुंच जाए, लेकिन एक ही इतना नीचे रख रहे थे कि एक ही ऑर्बिट के अंदर वो डिके करके पैसिफिक ओशियन पर छपांग कर जाता। तो ये IFT-2 था। <clears throat> अब बात करते हैं Booster के बारे में। तो Booster का हर इंजन काम किया इस बार, जो कि पिछले बार जब आप लोगों ने देखा होगा तो पिछली बार सारा इंजन नहीं काम किया था। क्यों? क्योंकि पै-, ये जो पैड था वो पैड बूम हो गया। पैड जैसे ही बूम हुआ उससे बहुत सारा कंक्रीट निकला, बहुत सारा कंक्रीट सीधे घुस गया इंजन में और इंजन डैमेज कर दिया। तो स्टार्टिंग में ही तीन इंजन डैमेज हो चुके थे। इस बार ऐसा कुछ नहीं, सारे के सारे इंजन बम बम चले। तो पावर टू वेट रेशियो यानी कि कितना ऊम्फ था वो काफ़ी अच्छा था, और इससे तुरंत आपको देखने में आएगा कि बहुत तेज ये पिकअप कर रहे थे। यानी कि अगर आप इसका टेलीमेट्री कंपेयर करते हैं, अ, लास्ट लॉन्च के टेलीमेट्री से, ये बहुत तेज़ी से स्पीड पकड़ रहा था, बहुत तेज़ी से हाइट पकड़ रहा था, क्योंकि सारे इंजन दहाड़ रहे थे, तो बम बम चल रहे थे। तो और रहा बात कि पिछले बार इन्होंने कुछ ज़्यादा ही देर मतलब पैड पे रह गए थे, पैड पे ये लगभग चार सेकंड रह गए थे, तो इस बार उसे शॉर्ट किया गया है, दो सेकंड रखा गया है, दो सेकंड बाद निकलो यहाँ से। अ, आप तुरंत ऐसा नहीं करें, इंजन चालू होने का फुल थ्रस्ट होने का तुरंत नहीं छोड़ देते हो, इंजन को थोड़ा टाइम दिया जाता है सेटल होने का। तो वो कोशिश करें जितना कम हो सके करें। तो मैं शॉकिंग नहीं होगा कि अगर अगले बार वो वन पॉइंट फाइव सेकंड में ही, अ, निकाल दें, जितना कम करेंगे उतना अच्छा रहेगा।
तो दो सेकंड हुआ, लिफ्ट ऑफ हो गया। उसके बाद मैक्स क्यू, चूँकि सारे के सारे इंजन फुल स्पीड पे चल रहे थे, वो 52 सेकंड में ही मैक्स क्यू पहुंच गया, जो कि बहुत जल्दी है रॉकेट, इस साइज़ के रॉकेट के हिसाब से। और आपका 241 पे ये स्टेजिंग कर दिया, यानी कि Booster का काम खत्म। बोला Booster फुल स्पीड से भाग रहा था, एकदम उड़ रहा था फुल स्पीड पे। लेकिन यहाँ पे काफ़ी लोगों ने, मेरे व्यूअर्स ने बोला कि इससे सर ब्लैक दिख रहा है। वो मैंने बहुत ध्यान से देखा, ब्लैक कहीं नहीं था। बाद में समझा कि वो एक येलो टिंट था, जो मतलब ब्लैक जैसा कंप्रेशन के कारण दिख रहा था। और सब फुटेज में, ये मैं क्लियर करता हूँ, ऐसा नहीं कि एक फुटेज में दिख रहा है, सब फुटेज में। मैंने नीचे स्पेस का 360 दिया, उसमें भी दिख रहा है। तो वो मुझे समझ में नहीं कि सर वो ब्लैक प्लूम कहाँ आ रहा है। मैंने पहले सोचा कि मे बी हाइड्रोलिक लाइन अंदर कोई फेल हुआ होगा, वो लीक करके जल रहा होगा। वो ऐसा नहीं लग रहा था, क्योंकि बाद में पता चला कि इसमें हाइड्रोलिक्स बहुत कम है और हटा ही दिया गया ऑलमोस्ट, क्योंकि हाइड्रोलिक्स ये इलेक्ट्रॉनिक थ्रस्ट वेक्टरिंग कर रहे हैं, हाइड्रोलिक पहले वाले में था, इसमें हटा दिया। तो सेंस नहीं बना कि वो ऑरेंज प्लूम कहाँ से आ रहा है, हर फुटेज में, हर वीडियो में है। तो बाद में मुझे जो सबसे क्लोजेस्ट एक्सप्लेनेशन मुझे लग रहा है, मैं गलत हो सकता हूँ, वो ये रशियन बॉम्बर जैसा लग रहा है कि ये बॉम्बर का इंजन ठीक से बनाया नहीं गया था, तो ये जब टेक ऑफ के टाइम में बहुत ज़्यादा थ्रस्ट पैदा करता है तो ये नॉक्स बहुत ज़्यादा बनाता है, और नॉक्स एटमॉस्फेयर का पानी से मिलके नाइट्रिक एसिड बनाता है, और उसका कलर ऑलमोस्ट वैसा ही मैच कर रहा था जो इसके प्लूम से थोड़ा सा ऑफसेट में आप देखोगे, प्लूम जहाँ है वहाँ नहीं दिख रहा है, प्लूम से थोड़ा सा बगल में वो एक जैसे हवा बह रहा है, उसका प्लूम के साइड में वो ऑरेंज, डार्क ऑरेंज से रेडिश टोन में निकल रहा है। तो मेरा गेस वही है कि नाइट्रिक एसिड बन रहा होगा। अब रहा बात कि वो वहाँ क्यों बन सकता है, खैर इंजन का एग्जॉस्ट में क्या है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर। नॉक्स बनाने के लिए क्या चाहिए, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर और ऑक्सीजन और नाइट्रोजन। ऑक्सीजन नाइट्रोजन कहाँ से आ रहा है, एटमॉस्फेयर से, या इंजन भी ओवरफ्लो कर सकता है, ऑक्सीजन मान लीजिए अगर ओवरफ्लो कर रहा है तो वो भी हेल्प कर सकता है, अगर नहीं भी कर रहा है एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन की कमी नहीं, ना ही नाइट्रोजन की कमी, टेम्परेचर चाहिए। रॉकेट इंजन है सर, टेम्परेचर का टेंशन नहीं लेना है। और फिर रहा बात की इसको पानी चाहिए, H two O, H two O कहाँ से आ रहा है, इंजन से आ रहा है। इंजन से क्या निकल रहा है, सी एच फोर रिएक्शन होने के बाद क्या बन रहा है, एच टू ओ और सी ओ टू। तो एच टू ओ जो कि बहुत हॉट है, यहाँ पे मतलब समझ रहे एकदम हॉट है, वो नॉक्स के साथ रिएक्ट करके नाइट्रिक एसिड बना सकता है। तो मुझे बस, और मुझे कोई सेंस भी नहीं मिल रहा है। अगर आप लोग को कुछ पता हो, कुछ लगता है कि ये हुआ होगा, प्लीज़ नीचे शेयर कर दीजिए। मुझे बस यही लग रहा है कि नाइट्रिक एसिड बना है, बहुत क्लियर कर दे। एक बार जब किसी ने बता दिया कि दिख रहा है तो मैं हर फुटेज में देखा, अच्छा यहाँ भी दिख रहा है, यहाँ पे भी दिख रहा है, हर में दिखने लगा मुझे। ठीक है, यहाँ तक तो ये हो गया लॉन्च। लॉन्च के बाद जैसे ही Booster बूस्ट बैक करना कोशिश किया कि यानी कि ये गया गया सब ठीक है, वो वापस रिटर्न करने का कोशिश किया, वहां पे स्वाहा हो गया। जैसे ही बूस्ट बैक ट्राई किया वैसे ही फेल हो गया। बूस्ट मतलब स्टेजिंग तक, यानी कि अगर ये normal use and throw rocket रहता तो इसे पूरा सक्सेस माना जाता, डिस्कशन ही नहीं होता, ये सक्सेस हो गया सर, आपने लॉन्च किया, वो पूरा आ, मतलब सेकंड स्टेज को फुल स्पीड पे, जिस स्पीड पे उसे लॉन्च करना था कर दिया, काम खत्म, गेम ओवर। वो अपना काम एज ए पेलोड के हिसाब से देखें तो वो कर चुका था, बस बूस्ट बैक के टाइम फेल हो गया।
तो ऐसा क्यों हुआ? यहाँ पे अभी का जो स्पेकुलेशन है, क्योंकि अभी बहुत जल्दी अभी स्पेसएक्स ने नहीं सारा चीज़ें क्लियर किया है, तो वो है प्रोपेलेंट स्लॉशिंग का, क्योंकि ये बहुत स्पीड से डिटैच किए और घुमा दिए। अब आप बात करो कि हम लोग थोड़ा टेलीस्कोप से देख रहे हैं, थोड़ा सा छोटा दिख रहा है, लेकिन वो एक बिल्डिंग है जिस पर काफ़ी टन का लिक्विड अभी भी बचा हुआ है। आप बस ऐसे हीट कर देते हो तो लिक्विड अंदर में भावनाओं में बह सकता है, और इसके अंदर उतने बैफल्स नहीं है जितने सैटर्न फाइव में डाला गया था। तो चांसेस है कि बैफल की कमी और प्रोपेलेंट में इतना जो हीट मार दिए, लिक्विड जो है थोड़ा अंदर फ्री फ्लोट हो गया, थोड़ा भावनाओं में बह गया और उससे फ्लूइड हैमर बन गया। और फ्लूइड हैमर अगर बना तो आपका इंजन तो गया, इंजन गया, क्योंकि वहीं पर सबको दिख रहा है कि ये आप आराम से देख सकते हैं कि आराम से कर रहा कर रहा कर रहा कबूम। तो जैसे ही डिटेक्ट हुआ और ये दिख रहा था टेलीमेट्री में दिखा कि इंजन एक एक करके जाना शुरू हो गया था, मतलब इंजन रीइग्नाइट किए और एक इंजन फेल, फिर दो इंजन फेल, फिर सारे इंजन जितने को रिलाइट करना था सब रिलाइट नहीं हुआ, सब बंद हो गया। बंद होने के बाद जो इसका बूम सिस्टम है वो एक्टिवेट हो गया, खुद ब खुद बूम कर दिया। तो अभी हिसाब बेस्ट में वही आ रहा है कि प्रोपेलेंट के साथ ये थोड़ा ज़्यादा फ्री हो गए थे, इतना फ्री नहीं होना था कि इतना बड़ा बिल्डिंग है आप बस ए, ए, ऐसे जाके समझ ट्विस्ट कर देंगे सर, ट्विस्ट नहीं कर सकते, उसे थोड़ा प्यार से करना पड़ेगा। तो क्या ये सॉल्व हो सकता है? हाँ, मे बी वो बैफल और लगा दें अंदर वाले में, या ट्यूनिंग करें, यानी कि सर कितना उसको टाइम देना है स्लॉश को स्टेबलाइज होने के लिए। लिक्विड के साथ काम करें थोड़ा हौले हौले से कीजिए, हो जाता है। तो ट्यूनिंग करके वो ठीक कर सकते हैं। तो लेकिन Booster मतलब समझिए as a rocket completely successful है, एज ए रीयूजेबल रॉकेट अभी दिल्ली दूर है। रॉकेट सक्सेसफुल हो गया, रीयूजेबल रॉकेट दिल्ली दूर है, और पैड भी टेस्टिंग पूरा क्लियर कर गया। अब बात करते हैं Starship के बारे में, यानी कि सेकंड स्टेज के बारे में। तो यहाँ पे हॉट स्टेजिंग सबसे बड़ा नया गैम्बल था, तो वो वहाँ पे काम किया। अब यहाँ पे थोड़ा मे भी आ जाता है, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा science था, ये मैं क्लियर कर देना, अभी बहुत अर्ली है तो पूरा डिटेल नहीं है। science था कि लॉक्स लीक करना शुरू कर गया था या लीक कर ही रहा था। लॉक्स मतलब लिक्विड ऑक्सीजन, क्योंकि आप इसका टेलीमेट्री में देखेंगे लॉक्स का रेट, रेटिंग थोड़ा ज़्यादा स्पीड से घट रहा था, और वैसा वो स्पेसएक्स कुछ बोल नहीं रहा था कि हम लॉक्स ज़्यादा जला रहे हैं, तो वो थोड़ा सा लोगों को लगा कि लॉक्स लीक कर रहा है अर्ली रिपोर्ट में, वैसा थोड़ा सा फीलिंग आ रहा है कि सर लॉक्स आपका थोड़ा ज़्यादा स्पीड से घट रहा था, तो लॉक्स। अब रहा बात कि ऐसा क्यों हो सकता है, क्योंकि फॉल्ट के मामले में कि सर हमें पता है कि ये बिगड़ा था, तो फॉल्ट के मामले में क्विक डिस्कनेक्ट आर्म, यानी कि जो आर्म लगाया जाता है जो ये करता है प्रोपेलेंट लोडिंग करता है, वो आर्म डैमेज हो चुका था। यानी कि जब रॉकेट हट गया, जब लोगों ने वहाँ का फुटेज लिया, वहाँ पे डैमेज हो चुका था, स्वाहा हो गया था वो आर्म। तो चांसेस है कि वो आर्म सील, मतलब आर्म जब निकाला जाता है उस टाइम अगर वो सील नहीं हुआ होगा ठीक से, मे बी वहाँ थोड़ा थोड़ा लीक कर रहा होता, या ओवर प्रेशिंग हुआ है जब स्टेजिंग किया गया था, यानी कि जब ये जो स्टेजिंग की है तो रहा बात है कि स्टेजिंग कर रहे हैं तो वो डायनेमिक इन्वायरमेंट है, मार कंप्यूटर सिमुलेशन कर लीजिए, जब तक रियल में नहीं कीजिएगा नहीं पता चलेगा कितना प्रेशर बन रहा है वहाँ पे। हो सकता है कि कोई मतलब उन्होंने Booster के ऊपर एकदम पूरा आर्मर लगा दिया कि सर वो आर्मर है, वेंट है, लेकिन वहाँ पे आप इनक्लोज स्पेस में आप रॉकेट इंजन फायर कर रहे हो, उसका बाउंस बैक भी कर रहा है, तो हो सकता है बाउंस बैक का जो शॉक बना हो, जो ओवर प्रेशर हुआ, वो सील को थोड़ा सा क्रैक कर दिया हो।
तो क्योंकि ये काम किया, ये छः मिनट तक चला, रॉकेट आराम से चल गया, उसके छः मिनट तक ये चलता रहा, तो यानी जो भी डैमेज हुआ था माइनर डैमेज था, सीरियस नहीं था। सीरियस होता तो बूम हो जाता, जैसे Booster के साथ जो हुआ वो सीरियस था, तुरंत उसने Booster तुरंत त्याग दिया दुनिया को। अ, लेकिन इसके साथ जो है छः मिनट तक दुनिया में चिपका रहा। तो <clears throat> chances वही है कि या तो ओवर प्रेशर हुआ जब वो हॉस्टेजिंग किया वहाँ पे थोड़ा डैमेज हो गया, या क्विक डिस्कनेक्ट आर्म जब डिस्कनेक्ट हुआ था ठीक से डिस्कनेक्ट नहीं हो पाया, डैमेज कर दिया और थोड़ा थोड़ा लीक करते जा रहा था, बस आउट ऑफ हैंड हो गया एंड में, तो वो भी बूम हो गया। अ, तो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट ऑर्बिटल वेलोसिटी पहुंच गया था, 150 किलोमीटर का ऊंचाई गया, यानी कि ये एक्चुअली कह सकता है कि स्पेस क्राफ्ट बना। और इसकी वेलोसिटी 24,000 किलोमीटर पर आवर थी, 28,000 पे जाना था। अ, क्या वो जा सकते थे? पहुंच ही जाते, अगर इंजन कुछ देर और चलता तो पहुंच ही जाते। अ, तो ये तो हुआ आपका स्टेज के मामले में। और इसका बूम, इसका भी ट्रिगर बूम हुआ था, कंप्यूटर ने ट्रिगर देख लिया कि सर गया है हम, अब बूम कर देते हैं, क्योंकि ये समझिए एक्चुअली बैलिस्टिक ट्रेजेक्टरी पे था, और अगर आप पूरा बल, आधा अधूरा बैलिस्टिक ट्रेजेक्टरी में जाते हो अनकंट्रोलेबल हो जाता है कि कहाँ पे गिरेगा भगवान भरोसे है। तो उस सब केसेस में सेफ्टी के लिए बूम कर दिया जाता है। तो इस कंप्यूटर डिटेक्ट किया कि सर मामला गड़बड़ है, हम बूम कर देते हैं, तो इसीलिए स्वाहा हो गया सेकंड स्टेज, जैसे फर्स्ट स्टेज के साथ हुआ। अब रहा बात की इसमें और क्या टेस्टिंग में हमें पता चला, हीट टाइल्स का कुछ नहीं होने वाला। हीट टाइल्स 100% यूजलेस साबित हो रहा है, क्योंकि ये लॉन्च में ही फेल हो रहा था। आप आराम से देख सकते हैं कि ये आ, मतलब आपका समझ लीजिए एवरीडे एस्ट्रोनॉट का है, हाई स्पीड कैमरा से उन्होंने शूट किया, मैंने नीचे वीडियो लिंक दे दिया। आप आराम से देख सकते हैं कि पैनल एक एक करके टूट रहा है, और ऊपर वाले में देख सकते हैं टुक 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 करके टूट के गिर रहा है। आपको एक गिरा मतलब आपको दिखेगा। और इस टाइम पे ये सोनिक स्पीड पर चला गया था, यानी कि 1000 किलोमीटर पर आवर से ऊपर चल रहा था, तो पैनल गिर रहा है, तुरंत डस्ट में बदल जा रहा था। तो अगर इस हालात में ये री एंट्री करता तो शायद ही बचता, क्योंकि एग्जैक्टली आपको पता होगा कल्पना चावला के साथ भी यही हुआ था कि स्पेस शटल का विंग में छेद हो गया था, फोम गिर के हीट शील्ड में छेद कर दिया था। जैसे री एंट्री मारा वहाँ पे हॉट प्लाज्मा अंदर घुस गया, स्ट्रक्चर को काट दिया, विंग को काट दिया, उसके बाद स्वाहा हो गया। तो क्या ये सर्वाइव कर सकता है? मे बी। तो ऐसा क्यों? मे बी इसमें मे बी स्पेस शटल में गारंटीड स्वाहा क्यों? बात है कि इसका ये ब्लंट बॉडी है, ये, ये नहीं है आपका, क्या बोलते हैं आपका <clears throat> glide नहीं कर रहा है, ये ब्लंट बॉडी है, सीधा वबैम कर रहा है। तो इससे जो शॉकवेव बन रहा है वो थोड़ा दूर बन रहा है, तो वो एक बेनिफिट है। और रहा बात की आपका स्पेसक्राफ्ट जो बनाया गया था नासा की तरफ से स्पेस शटल, उसमें एल्यूमिनियम यूज़ हुआ था, इसमें स्टेनलेस स्टील यूज़ हुआ है। तो पहली बात तो कोर मटेरियल ज़्यादा टेम्परेचर बर्दाश्त के साथ, दूसरी बात कोर मटेरियल के ऊपर क्या है, एक थर्मल ब्लैंकेट, जो व्हाइट कलर का आप जो फोम जैसा स्ट्रक्चर देख रहे हैं वो एक थर्मल ब्लैंकेट है जो आग रोकने के लिए होता है, उसके ऊपर हीट शील्ड है। तो अगर मान लीजिए मेजॉरिटी हीट शील्ड आपकी बची हुई है और कुछ कुछ जगह पे छेद है, तो तुरंत वहाँ पे आग अंदर घुस के तुरंत डैमेज कर दे ज़रूरी नहीं है। अभी हमें कोई डेटा नहीं है, लेकिन ये आ, पास तो नहीं हुआ, ये क्लियर करता है। अगर हीट शील्ड का अब मे बी इनका और टेस्टिंग करेंगे पता चलेगा सर 99% अगर टाइल्स इंटैक्ट रहता है तो शिप इंटैक्ट रहेगा, आ, लेकिन अगर मान लीजिए 95% ही इंटैक्ट रहा तो डैमेज हो जाएगा। मे बी ये थोड़ा टॉलरेंट हो, लेकिन हीट शील्ड नहीं सक्सेसफुल हुआ है। आप ऐसा ह्यूमन रेटिंग में नहीं कर सकते कि आपका टक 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 करके टूटते जा रहा है, गिरते जा रहा है।
काफ़ी लोगों का कहना है कि बहुत स्पेसिफिक जगह से गिर रहा है जहाँ पे वेल्डिंग करके नया स्टाइल ट्राई किए थे। हो सकता है, अगर वैसा है तो बहुत अच्छी बात है, स्पेसएक्स को पता है कि क्या फिक्स करना है, लेकिन हीट टाइल्स अच्छा बिहेव नहीं किया, लॉन्च में ही टूटने लगा था, तो वो थोड़ा सा पुअर परफॉर्मेंस। बाकी सारा चीज़ बम बम, वहाँ पे थोड़ा पुअर परफॉर्मेंस हो गया। अब बात करते हैं Launch pad के बारे में। तो Launch pad में इन्होंने नया सिस्टम जो ट्राई किया था, बहुत ही complex system, water deluge system, वो काम किया और उसने Launch pad को पूरी तरह से प्रोटेक्ट किया। और उसमें ये समझिए कि Launch pad को ज़्यादा दिक्कत नहीं था, दिक्कत था कि उसके अगल बगल जो चीज़ है उसको बचाना था, क्योंकि ये जो ये आप देख रहे हैं पहली बार जो हुआ था तो ये जो प्रेम बरसा यहाँ से निकल के वो अगल बगल वाले चीज़ों को नुकसान कर दिया। तो यही करना था कि अगली बार रॉकेट जाए तो अगल बगल वाले को लेके ना चला जाए। तो वही समझ रहे कि ग्राउंड एसेट को प्रोटेक्ट करना प्लस Booster को भी हेल्दी रखना। यही जो डिब्री निकला था यही Booster के इंजन को उड़ाया था। तो एकदम क्लियर कर दिया कि भाई आप मतलब Launch pad ऐसा नहीं कि रॉकेट को ऊपर भेजने का काम करे कि भैया रॉकेट तुम त्याग दो इस दुनिया को, ये नहीं करना था। तो इस बार सक्सेसफुल रहा। ये देख सकते हैं ये सेकंड टेस्टिंग के बाद है और यहाँ पे लोग तुरंत जाने लगे, पूरी तरह सेफ है, प्लेट पूरे तरह से सेफ है। और जो कंक्रीट डाला गया था वो इतना ओवर बिल्ट है कि उसका कुछ होने वाला नहीं। प्लेट अगर फेल भी होता तो भी कुछ नहीं होने वाला था। और प्लेट बका एकदम बम बम काम किया, कोई दिक्कत नहीं रहा, सब चीज़ हो गया। डैमेज के मामले में डैमेज सबसे ज़्यादा हुआ है क्विक डिस्कनेक्ट को, आप देख सकते हो हाइड्रोलिक एक जॉइंट ही उखड़ गया, तो वो तो गया। क्विक डिस्कनेक्ट आर्म को रीडिज़ाइन करना पड़ेगा, वो संभाल नहीं पाया। वो रैप्टर का प्रेम जो है वो थोड़ा प्रेम ले नहीं पाया, बाकी सारे लोग प्रेम ले लिए आ, लेकिन वो नहीं ले पाया। तो जो स्टील शावर है, हेड है जो उल्टा चल रहा है वो एकदम बहुत बढ़िया चल रहा है। और अभी इलॉन मस्क का क्लेम है कि IFT-3 यानी कि थर्ड लॉन्च जो है उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगे, यानी कि अब इनके पास रफ्तार आ गया, धड़ धड़ करके ये टेस्टिंग कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि सारा इंजन प्रेम बरसा रहा है। और ये कैसे पता कि सारे के सारे इंजन सही से चल रहे हैं, ये पूरा engine as a collective behave करने लगा, यानी कि शॉक डायमंड्स जो है, मार्क डायमंड्स जो थे वो एज ए कलेक्टिव बन गया, यानी कि सारे इंजन का थ्रॉटल मोर और लेस सेम चल रहा था। तो ये बहुत बड़ी बात है, इतने सारे इंजन होने के साथ वो इतना बढ़िया से सबके साथ मैचिंग की जा रही थी कि एक पूरा एकदम जो मार्क डायमंड बड़ा सा बन रहा था वो बहुत ही रेयर इवेंट है, बहुत ही रेयर इवेंट है इतना थ्रस्ट के साथ। और समझ लीजिए ये ऑर्बिट पहुंच गया। और अगर इसे एनर्गिया रॉकेट से कंपेयर किया जाए, एन वन रॉकेट से जो आपका रशियन, ये रशियन क्यों बोल रहा हूँ, सोवियत संघ ट्राई कर रहा था, उससे तो ये बहुत बेटर चला गया। पहली बार में ही काफ़ी हाइट चला गया, दूसरी बार में तो ऑर्बिट छू के आ गया और Booster सक्सेस हो गया था। क्योंकि क्लियर करना as a use and throw rocket booster successful है, वो तो हम रिकवरी करने जा रहे हैं तो फूट रहा है, सक्सेसफुल है वो कंप्लीट, उसकी डिज़ाइन कंप्लीट। और मान लीजिए किसी कारण से होता है कि हमें तुरंत लॉन्च करना है या पैसा खत्म हो जाता है कि सर जितना है उसी में अब आप लॉन्च करना शुरू करो, वो और कैपेसिटी निकाल सकते हो उससे। सीधे ग्रिड फिन हटाओ, री इग्निशन का सिस्टम हटाओ, बहुत सारा कचरा हटा सकते हैं और कैपेसिटी बढ़ जाएगा। तो कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं फाल्कन 9 में कभी-कभी होता है ना कि उसे डिस्पोज करना रहता है तो वो ज़्यादा भारी पेलोड लॉन्च कर देते हैं। पेलोड जितना आप भारी रखोगे उसके हिसाब से रिकवरी होती है, यानी कि बहुत भारी है पेलोड, ये मतलब Booster को त्याग दिया जाएगा। आखिरी आखिरी जब Booster का अराउंड 13 14 या 15 16 साइकिल हो जाता है तो बोला है सर Booster को त्यागो, तो वो करते हैं। फिर Booster बहुत हल्का चीज़ फेरा तो रिटर्न टू लॉन्च साइट आ जाता है। मीडियम वेट का लॉन्च कर रहा है तो होता है कि भैया बार्ज पे लैंड करो, वही वाला सिस्टम इसके साथ भी हो सकता है। अगर किसी कारण से हो जाता है कि सर हम इसे अभी ही यूजफुल लाना है तो ये रेडी है, ऑलमोस्ट रेडी है। इसको सीधे ग्रिड फिन्स हटाओ, त्यागते जाओ जितना सिस्टम जो रीयूज़ के लिए, और ये चलने लगे। और चूंकि ये इतना स्पीड से मास प्रोड्यूस कर रहे हैं, अफोर्ड भी कर सकते हैं। तो ये हुआ Launch pad, वो बम बम दिखा दिया, Launch pad बताइए हम संभाल लेंगे, बस क्विक डिस्कनेक्ट को दोबारा बनाना पड़ेगा। तो अब बात करते हैं भविष्य में क्या होगा। तो यहाँ पे समझिए कि स्पेसएक्स अभी जिस समय ये लॉन्च हो चुका है उसके बाद अगर आप देखते हैं तो मिनिमम वाइबल ऑर्बिटल रॉकेट ये ऑलमोस्ट पहुंच गया है। मिनिमम वाइबल, अगर रिकवरी को अगर आप त्यागते हो कि सर एक नॉर्मल रॉकेट है जो अल्ट्रा हैवी है, यानी कि 100 टन हम लोअर अर्थ ऑर्बिट ले जाएंगे, क्या ये रॉकेट उस जगह पे थर्ड लॉन्च पे पहुंच ही जाएगा? अगर कुछ बहुत बड़ा उप्स नहीं होता है तो वो पहुंच ही जाएगा। तो मिनिमम ऑर्बिटल रॉकेट के पास ये पहुंच गए। रीयूजेबल नहीं, मैं क्लियर कर रहा हूँ, रीयूज नहीं कर सकते अभी, अभी उतना उसे बहुत दूर है। लेकिन ऑर्बिट जाना कि जस्ट सर आप 100 टन लेके ऑर्बिट पहुंच जाओ, उसमें ये बहुत हद तक मतलब समझिए ऑलमोस्ट क्लियर कर लिए हैं। अब रहा बात की अगर वो तीसरा मिशन करता है तो हाई प्रोबेबिलिटी टू ऑर्बिट है, और मैं गारंटी दे सकता हूँ ऑलमोस्ट कि चौथा लॉन्च होगा तो ये ऑर्बिट तो पहुंच ही जाएंगे। May be may be mark one satellites को डस्ट टेस्टिंग ग्राउंड के तौर पे टेस्ट कर देंगे, ये हो सकता है। uh, लेकिन Booster रीयूज़ करना जो है वो थोड़ा मुश्किल है, लेकिन करना पड़ेगा Booster, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंजन डाल रहे हैं। ये इनका इंजन मार्क 1 था, ये इंजन मार्क 2 है। मार्क 3 इंजन उसकी टेस्टिंग हो गई है। ये ग्राफ का आपको इलॉन मस्क शेयर कर रहे हैं कि वो मार्क 3 रेडी हो चुका है, यानी कि रैप्टर 3 रेडी है, गाड़ी खोलने को तैयार है। अब रहा बात की ऐसा क्यों हो सकता है कि Booster को मतलब यूज़ एंड थ्रो में यूज़ करो, स्टारलिंक का थोड़ा लेट हो रहा है। स्टारलिंक मतलब स्टारलिंक बोल रहा है सर जल्दी जल्दी करो, सर जल्दी करो, बड़ा सैटेलाइट चाहिए स्टारलिंक को। छोटे छोटे सैटेलाइट कितना भी लॉन्च कर दो उसका कुछ होना नहीं है, एंड में उसे बड़ा सैटेलाइट ही चाहिए जो बम बम हो, वो उसके लिए बड़े रॉकेट चाहिए। बड़ा रॉकेट अभी रेडी नहीं है तो वो चाहिए। तो कॉस्ट कम करने के लिए उनको रीयूज़ तो करना पड़ेगा। वो Booster में ही सबसे ज़्यादा ये लगता है क्या बोलते हैं इंजन्स हैं, तो देखिए उसमें टाइम इनको थोड़ा हो सकता है। अब रहा बात की स्पीड जो है इनका, स्पेस एक्स का स्पीड जो है ये बहुत तेज़ है, और जो ये रैपिड इटरेशन कर रहे हैं ये दिख रहा है। क्यों? आ, कई बार होता है, इसरो के साथ होता है, नासा के साथ होता है, ईसा के साथ होता है, जैक्सा के साथ। कुछ हुआ कि सर असेंबली में कुछ गड़बड़ हो गया, पूरा मिशन एक से दो महीना खिसक जाता है बिना दिक्कत के सर, एक दो महीना के लिए वापस कर दो। आप लोग एसएलएस में ही देखे होंगे कितना टाइम इनको लग रहा था एसएलएस को फिक्स करने के लिए। और वहीं पे आप स्पेसएक्स को देखें, रात को दिखता है अरे ग्रिड फिन गड़बड़ हो गया, वहीं पे उसे खोल के नया ग्रिड फिन लगा के take it and go sir, take it and go, ready sir, take it and go. जो काम मतलब ये ऑलमोस्ट चार पाँच घंटे में कर रहे थे, तो दो घंटे तक उसे घटा दिए हैं। यानी कि स्टैकिंग, मतलब जब उठा के स्टैकिंग करना इतना फास्ट कर दिया है। ये इटरेशन जो बार बार ये करते जा रहे हैं ना, क्योंकि जैसे जब हॉट स्टेजिंग रिंग को हटा गया सब लोग वो कैंसिल हो गया होगा क्योंकि अब तो कितना टाइम लगेगा, कुछ नहीं सर, फिर से लगा भी दिए, ready take it and go. ये स्पीड, ये रफ्तार किसी और के पास नहीं है, किसी के भी पास नहीं है, डिस्कशन ही नहीं है सर, बात ही नहीं करना। बाकी सब तो अरे गड़बड़ हो गया, एक काम करो एक महीना बाद आना, इनका गड़बड़ हो गया, अरे हम कर रहे हैं ना सर, आप रुकिए, हम कर रहे हैं, करके हम ठीक कर देते हैं। तो बोल रहे fastest stacking, de stacking, industry में कोई जगह ऐसा नहीं है जहां पे आप इतना स्पीड से स्टेज वन को लगाएं और इतना स्पीड से स्टेज टू को हटा, अ, मतलब, अ, टू को स्टैक करें, हटा दें, लगा दें, हटा दें, इस लगे स्पीड है भाई, बहुत तेज स्पीड है। और माई, अ, मास प्रोडक्शन का जो ये माइंडसेट लेके चल रहा है, देखिए इनके पास रखा हुआ है, ये कल की वीडियो है, यानी कि लॉन्च के बाद है, रखा हुआ है उनके पास, रेडी है सर, टिकट एंड गो। मैं बोल रहा हूँ मार्क वन यूज़ किए, टेस्टिंग किए, फेंक दिए, मार्क टू बनाए, यूज़ किए, टेस्टिंग किए, फेंक दिए, मार्क थ्री पे काम चल रहा है, मार्क थ्री इज रेडी. और ये पूरा बोल रहे हैं, रखा हुआ लिस्ट है सर। अगर इनको कल क्लियरेंस मिलता है, क्विक डिस्कनेक्ट कंप्लीट कर लेते हैं और मान लीजिए पैसा वैसा का सारा काम सॉर्ट होता है, ये कल लॉन्च कर सकते हैं। तो ये जो मास प्रोडक्शन पहले कर रहे हैं और इससे थ्रूपुट इनका जो इतना आ रहा है कि इतना स्पीड से इंजन बना पा रहे हैं, इतना स्पीड से फिक्स कर पा रहे हैं, बग फिक्सिंग कर पा रहे हैं, मतलब समझ पैड पे इन्होंने बग फिक्सिंग किया, ओह ये मोटर खराब है, एक काम करो हटाओ, अरे रिस्क मत लो, एक काम करो बाकी तीन को भी एक चेंज कर दो। भाई क्या स्पीड है, ए स्पीड होता है स्पीड, लाइक बहुत तेज चल रहा है। तो इनका गाड़ी जो है आ, मतलब जो इन्होंने गैम्बल लिया है वो अभी के टाइम में अच्छा रिटर्न दे रहा है और अच्छा चांसेस है कि थर्ड या फोर्थ ट्राई तक ये ऑर्बिट पहुंच जाएंगे। रिकवरी में भले टाइम लगेगा। ऑर्बिट पे मैं इनका थोड़ा देख सकता हूँ कि ऑर्बिट के पहुंच जाएंगे, क्योंकि Booster के साथ एक ये भी दिक्कत है कि उसे लैंड नहीं कराना है कहीं, उसे रिटर्न टू पैड करना है, तो यानी थोड़ा ज़्यादा वो प्रोपेलेंट अपने पास रखना होगा उसको, तो थोड़ा सा थोड़ा सा हौच-पौच है, लेकिन असंभव नहीं है। Starship को बहुत टाइम लगने वाला है, क्या कि उसका हीट शील्ड <laughs> इतना स्पीड से वो गिरे जा रहा था कि I am lucky अच्छा नहीं है। तो देखिए आने वाले टाइम में क्या होता है, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कुछ ही महीनों के अंदर हम लोग को तीसरा लॉन्च भी मिल जाएगा। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Starship का सेकंड लॉन्च के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने में, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों से शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आए, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चला कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।